नमस्कार, मेरा नाम आलोक है। आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार के कई ज़िलों में ज़ोरदार बारिश हो रही है और जिसका असर भी अब दिखने लगा है। एक तरफ जहां मौसम विभाग भी लगातार अपडेट्स दे रहा है कि बिहार में बारिश अभी लगातार होगी, कई ज़िलों में रुक रुक कर बारिश हो रही है। राजधानी पटना में फिलहाल अभी बारिश नहीं हो रही है, लेकिन हम आपको अब तस्वीर दिखाने जा रहे हैं Kakolat की। Kakolat जो कि अगर हम पर्यटक स्थल की नज़र से देखें तो काफ़ी ही अच्छा है। Nawada ज़िले से तस्वीर निकल के आ रही है। Nawada से जो खबर निकल के आ रही है, गोविंदपुर प्रखंड क्षेत्र के ऐतिहासिक पर्यटक स्थल बिहार के कश्मीर कहे जाने वाले Kakolat शीतल जल प्रपात में गुरुवार को अचानक जो जलस्तर है वो देखिए कैसे बढ़ गया है। बाढ़ जैसे हालात हो गए हैं, पानी अचानक बढ़ गया और पर्यटकों को वहां से सुरक्षित निकाला गया है। और बताया जा रहा है कि Kakolat में भीषण बाढ़ आने से मुख्य धारा के समीप ऊपरी स्थल का भाग पूर्ण रूप से पानी में डूब गया। साथ ही निचले हिस्से का बत्तीस सीढ़ी भी पानी में डूब गया है। इसके अलावा परिसर स्थित मंदिर और ड्रेसिंग रूम का कुछ हिस्सा पानी में डूब गया है। ऐसे में जो तमाम तस्वीरें निकल के आ रही हैं, ये बड़ा हादसा होते होते टल गया है, लेकिन किसी की हताहत होने की अब तक कोई खबर निकल के नहीं आई है। और आप समझ सकते हैं नदियों का जलस्तर भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। हम हर तस्वीर से आपको अवगत करा रहे हैं। देखिए इसमें बड़ी खबर यह है कि आप देख रहे होंगे, हम गंडक नदी की बात कर रहे हों या तमाम नदियों की बात करें जिसका जलस्तर बढ़ा है। कुछ दिन पहले ही बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हवाई सर्वेक्षण किया है और जो तस्वीरें सामने निकल के आई हैं वो काफ़ी चौंका देने वाली है। वही Kakolat जहां पर आप कभी छुट्टियां मनाने जाते हैं, जहां पर आप कभी परिवार के साथ पिकनिक मनाने जाते हैं, वहां पर बाढ़ जैसे हालात हो गए। और कैसा ये जो मंजर था वो हम आपको कुछ तस्वीरें जो निकल के आई हैं उसके ज़रिए हम आपको दिखा रहे हैं। सोच सकते हैं आप, बिहार में मानसून जो लगातार सक्रिय है, मानसून काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और कह सके तो मौसम विभाग भी चेतावनी दे रहा है। तो ऐसे में हमें थोड़ा सचेत होकर चलने की ज़रूरत है। कई ज़िलों से जो बाढ़ की तस्वीरें निकल के आ रही हैं वो काफ़ी चौंका देने वाली हैं। इसको लेकर एक तरफ जहां आपदा प्रबंधन विभाग हो, जल संसाधन विभाग हो, वो अलर्ट मोड पर है। नीतीश कुमार ने भी उस दिन कहा बैठक के दौरान, कुछ दिन पहले जब उन्होंने बैठक की है तो उन्होंने कहा है कि आपदा के जो बजट होता है, आपदा का जो पैसा होता है, उस पर सबसे पहला हक आपदा के पीड़ितों का ही है। तो कहीं ना कहीं जहाँ जहाँ मदद की ज़रूरत है वहाँ वहाँ पर सरकार मदद पहुँचा भी रही है। लेकिन Kakolat जो तस्वीरें निकल के आ रही हैं वो हैरान करने वाली हैं। ये तस्वीरें कल की हैं। कल दोपहर बाद जब तस्वीरें बदली, यानी कि पानी की जो धार है वो बदली, पानी बढ़ता चला गया। उसके बाद अचानक वहाँ से जितने पर्यटकों को वहाँ से सुरक्षित निकाला गया है और फिलहाल किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। लेकिन आप समझ सकते हैं, Kakolat आप जाते होंगे, वहाँ पर कभी ऐसे आज तक हालात हुए नहीं हैं। कई सालों के बाद ऐसी तस्वीर वहाँ से निकल के आई है। Nawada से ये आ, जो तस्वीर निकल के आई है हमने आप तक रखी है। बहरहाल आप Live Cities से बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। इसके अलावा Twitter हैंडल पर Live Cities को फॉलो करें। धन्यवाद।